ये काम अगर रूस, चीन, अमेरिका या यूरोप का कोई भी देश करता तो पूरी दुनिया में हल्ला हो रहा होता, आर्टिकल पर आर्टिकल छापे जाते और न्यूज़ मीडिया खूब इस पर ग्राफिक बनाकर आपको बता रही होती कि ये क्यों दुनिया का बेस्ट वेपन है। लेकिन आज ये कारनामा भारतीय वैज्ञानिकों ने कर दिखाया है तो सबके मुंह में दही जम गई है, सब मुंह पर ताला लगाकर बैठ गए हैं। कोई भारत की तारीफ तो छोड़िए, इस पर बात भी नहीं करना चाहता। लेकिन निश्चिंत हो जाइए, भारत वो देश है जो अपने काम से पहचाना जाता है, नाम से नहीं। लेकिन ये कारनामा है क्या, चलिए मैं आपको विस्तार से बताता हूं। दरअसल मान लीजिए कि आपने हाइपरसोनिक जो मिसाइल है, जिसे कहा जाता है कि इनसे ताकतवर मिसाइल धरती पर कोई नहीं है, और ऐसा इसलिए क्योंकि आज तक दुनिया में ऐसा कोई एयर डिफेंस सिस्टम या कोई भी ऐसा मैकेनिज्म तैयार नहीं हो पाया है जिससे कि आप हाइपरसोनिक मिसाइलों को मारकर गिरा सकें। मारकर गिराना तो छोड़िए, आप इन्हें पकड़ भी नहीं सकते, ना ही ट्रैक कर सकते हैं कि ये किस दिशा से आ रही है। और इसके दो कारण हैं। पहला, हाइपरसोनिक मिसाइलें बहुत ही तेज़ रफ्तार से उड़ती हैं, क्योंकि इनकी रफ्तार पाँच मैक से ज़्यादा होती है। हालांकि पाँच मैक तो बैरियर होता है, यानी कि एक मिसाइल जिसकी रफ्तार पाँच बैरियर से ऊपर होगी वो हाइपरसोनिक कहलाएगी। लेकिन एवरेज जो स्पीड होती है वो सात से लेकर दस मैक तक होती है। एक मैक मतलब आवाज़ की रफ्तार, पाँच मैक आवाज़ की जो रफ्तार है उससे पाँच गुना तेज़। आप खुद सोच लीजिए, मोबाइल से निकलकर जो मेरी आवाज़ आपके कानों तक पहुंच रही है ये कितनी तेज़ होता है, आपको पता भी नहीं चलता, इंस्टेंटली आपको आवाज़ सुनाई देती है। ये रफ्तार जो आवाज़ की है इसे आप कम से कम पाँच गुना कर लीजिए, उतनी भयंकर रफ्तार होती है हाइपरसोनिक मिसाइलों की। और इतना ही नहीं, दूसरी खूबी होती है कि इतनी भयंकर रफ्तार पर उड़ते हुए भी ये अपना रास्ता बदल सकती है, दुश्मन के डिफेंस सिस्टम रडार को चकमा दे सकती है, इसीलिए इन्हें दुनिया की सबसे डेडली मिसाइलें कहा जाता है। तो खैर, आप एक हाइपरसोनिक मिसाइल लीजिए, दूसरी तरफ आप दुनिया का बेस्ट एयर डिफेंस सिस्टम ले लीजिए जैसे कि एस फोर हंड्रेड, और इन दोनों को आपस में जोड़ लीजिए। ये हथियार आप सोचिए दुनिया में क्या तहलका मचा देगा। और ये हथियार भारत ने अब बनाकर लगभग तैयार कर लिया है और इसे नाम दिया गया है P G L R S A M, और इसे भारतीय नौसेना के लिए बनाया गया है। और आपको बता दूं, इसको लेकर जो अप्रूवल था, वैसे तो वो भारत की कैबिनेट कमेटी ऑन सिक्योरिटी ने 2022 में ही दे दिया था और इसके लिए करीबन 2.6 अरब डॉलर भी जारी कर दिए थे, लेकिन इसके काम पर क्या प्रोग्रेस हुई वो पता नहीं लग पा रहा था क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा सीक्रेटिव प्रोजेक्ट है। लेकिन अब इस पर एक बड़ी खबर ये आई है कि भारतीय नौसेना ने इसकी कुछ डिटेल जारी करी है जो देखने में यकीन मानिए बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग है। दरअसल रिपोर्ट्स में बताया गया है कि जो ये P G L R S M होगा, ये एक तरीके का एयर डिफेंस सिस्टम होगा जो कि मीडियम रेंज का होगा। इसमें तीन प्रकार के इंटरसेप्टर होंगे, पहला डेढ़ सौ किलोमीटर की रेंज वाला, दूसरा ढाई सौ और तीसरा साढ़े तीन सौ, यानी कि डेढ़ सौ किलोमीटर से लेकर साढ़े तीन सौ किलोमीटर में दुश्मन का कोई भी लड़ाकू विमान, मिसाइल, ड्रोन, किसी भी प्रकार का एरियल टारगेट ये ध्वस्त कर देगी बड़ी आसानी से। लेकिन जो दुश्मन को तोड़ने की रफ्तार होगी वो अनइमेजिबल होगी। बताया गया है कि जो इसकी इंटरसेप्टर मिसाइल होगी, मतलब कि एक एयर डिफेंस सिस्टम में दो कंपोनेंट होते हैं। पहला रडार, रडार से आप ये पता लगाते हैं दुश्मन ने आपकी तरफ क्या भेजा है, क्या वो लड़ाकू विमान है, बैलिस्टिक मिसाइल है या आईसीबीएम मिसाइल है, जो भी है उसका आप पता लगा लेते हैं, उसकी ट्रैजेक्टरी, उसकी जगह, लोकेशन वगैरह। और उसके बाद आप जो इस डिफेंस सिस्टम का दूसरा हिस्सा है इंटरसेप्टर, जो एक प्रकार की मिसाइल होती है, उसे फायर करते हैं और वो जाकर दुश्मन के लड़ाकू विमान या फिर ड्रोन पर जाकर टकराती है और उसे नष्ट कर देती है। तो खैर इन दो कंपोनेंट को मिलाकर ही एक एयर डिफेंस सिस्टम बनता है जो दुश्मन से आपको और आपके देश को बचाता है। तो खैर बताया गया है कि इस मिसाइल डिफेंस सिस्टम का जो इंटरसेप्टर मिसाइल होगा उसकी रफ्तार सात मैक होगी। जी हाँ, हाइपरसोनिक के लिए पाँच मैक चाहिए, ये आवाज़ की रफ्तार से सात गुना तेज़ रफ्तार से चलेगा, यानी कि दुश्मन का लड़ाकू विमान कब नष्ट हो जाएगा उसे पता ही नहीं चल पाएगा। यही चीज़ इसे दुनिया का number one air defence system बनाएगी, क्योंकि देखिए जो दुश्मन की मिसाइलें होती हैं उन्हें मारकर गिराना फिर भी आसान होता है, लेकिन जो लड़ाकू विमान हैं उन्हें मारकर गिराना बहुत मुश्किल है, क्योंकि जो लड़ाकू विमान के अंदर पायलट बैठा है उसके पास रडार अवेलेबल होता है, उस रडार में वो देख लेता है कि आपने उसके लड़ाकू विमान को मारने के लिए एक इंटरसेप्टर मिसाइल छोड़ी है। वो उससे बचने के लिए अलग तरीके अपना सकता है, हवा में किसी प्रकार की डोज कर सकता है मिसाइल को। ऐसे में उसके पास प्रॉपर टाइम होता है, क्योंकि इंटरसेप्टर की रफ्तार उतनी ज़्यादा नहीं होती, लेकिन इस इंटरसेप्टर की रफ्तार इतनी तेज होगी लड़ाकू विमान में बैठे पायलट के पास रिस्पॉन्स टाइम ही नहीं होगा, इसीलिए वो बच ही नहीं पाएगा। यही कारण है कि इसका बेसब्री से इंतज़ार हो रहा है और इसी इंतज़ार को अब ख़त्म भी कर दिया गया है। क्यों? दरअसल रिपोर्ट्स बता रही हैं कि इसी साल के एंड में इसका जो ट्रायल है वो शुरू कर दिया जाएगा, यानी कि इसकी जो टेस्टिंग है वो शुरू की जाएगी और टेस्टिंग कंप्लीट करने के बाद कुछ ही साल में इसे भारतीय नौसेना को दिया जाएगा। इतना ही नहीं, नौसेना इसे लेने के लिए जितनी उत्सुक है उससे ज़्यादा बेसब्री हमारी वायुसेना है, जिन्होंने ऑलरेडी इसका ऑर्डर भी प्लेस कर दिया है। इससे आप समझिए कि क्यों भारत की वायुसेना और नौसेना इसे हर हाल में जल्द से जल्द पाना चाहती हैं, और मैं उम्मीद करता हूं कि जल्द ही ये हमारी सेनाओं को मिले, इसकी टेस्टिंग शत प्रतिशत रिजल्ट के साथ सक्सेसफुल हो। हालांकि जब भी टेस्ट होगा वो भी मैं आपको रिपोर्ट दूंगा, इसीलिए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना।